Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे OpenAI मतलब ChatGPT का जो कंपनी है वो अपने तरफ से Search इंजन भी लॉन्च कर लिया है और ये search engine paid search engine है अभी के लिए। अगर आप इसको यूज़ करना चाहते हैं तो आपको सब्सक्रिप्शन करना पड़ेगा, उसके बाद ही जाके आप ये जो OpenAI का Search इंजन है वो आप यूज़ कर पाएंगे। बहुत दिन पहले से ही ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि OpenAI अपने तरफ से Search इंजन लॉन्च करेगा और प्रेजेंटली जब Search इंजन आया है तो मेजर जो क्वेश्चन अराइज कर रहा है कि भाई बाकी जो Search इंजन प्रेजेंटली मार्केट में है उन लोगों का क्या। जैसे कि हम लोग को पता है जो दुनिया के बड़े टेक जाइंट है वो अपने तरफ से Search इंजन को इस्तेमाल करके एग्जैक्टली पूरा दुनिया में राज कर रहा है। आगे जाके उन लोगों का क्या होने वाला है, आपने सही पकड़ा है Google. क्वेश्चन जो अराइज हो रहा है कि अगर OpenAI अपना Search इंजन को आगे जाके फ्री कर देता है, at that point of time दुनिया में जो Search होता है वो Search क्या Google में होगा या फिर सारा जो Search है वो कम्प्लीटली कन्वर्ट हो जाएगा OpenAI के Search इंजन में। तो ये एक ऐसा क्वेश्चन है, इसको आंसर ढूंढने के लिए हम लोग को थोड़ा सा डिटेल्स में जानना पड़ेगा एग्जैक्टली ai क्या है या फिर कैसे काम करता है, Search इंजन कैसे काम करता है, किन किन Search इंजन का कितना परसेंट शेयर है। तो पहले हम लोग जानते हैं Search इंजन के बारे में। आज के डेट में अगर हम लोग देखें दुनिया में बहुत सारे Search इंजन अवेलेबल है। फॉर एग्जांपल अगर आप Google को ले ले या फिर बिंग को ले ले, इनमें से no doubt one of the जो मेजर किंग है इस Search इंजन बिजनेस में वो है आपका Google. आज के डेट में Google का market share search engine business में 92 से 93% है, वो भी पर डे लगभग 8.5 बिलियन Search जो है वो Google में किया जाता है। इसके बाद जो आता है वो है आपका बिंग। बिंग है माइक्रोसॉफ्ट का Search इंजन और बिंग का मार्केट शेयर 2.5 से 3% है। इसमें per day round about 1 billion search किया जाता है। नेक्स्ट जो है वो है आपका याहू, जिसका मार्केट शेयर 1 से 2% के आसपास है और अगर देखा जाए पर डे 100 मिलियन का Search इसमें किया जाता है। इसके अलावा भी अगर हम लोग देखें बहुत सारे Search इंजन अवेलेबल है। For example Chinese search engine Baidu, DuckDuckGo, Ecosia, Yandex, ये सारा Search इंजन जो है ये अपने तरफ से काम करता है, मगर मेजर जो मार्केट शेयर है वो Google के पास है। 92 से 93% तक Search जो है वो Google में ही किया जाता है। तो नो डाउट आज के डेट में अगर OpenAI जैसे हम लोग को पता है कि Search इंजन मार्केट में लॉन्च कर दिया है और ये जो Search इंजन है ये पेड वर्जन यूजर्स के लिए ही है, तो ऑब्वियसली पेड वर्जन यूजर्स इसको यूज कर पाएगा। अगर OpenAI कल जाके ये जो Search इंजन है ये सबके लिए अवेलेबल कर दे, जैसे हम लोग को पता है कि अभी Google सबके लिए अवेलेबल है, तो जो क्वेश्चन अराइज होता है कि भाई Google का क्या होगा, क्या Google OpenAI के सामने टिक पाएगा Search इंजन बिजनेस में? हर किसी को लगता है कि भाई Google टिक नहीं पाएगा, मगर ये जो आंसर है ये आंसर ढूंढने के लिए हम लोग को थोड़ा सा Search इंजन और ai के बारे में जानना पड़ेगा, फिर भी हम लोग डिसीजन ले पाएंगे कि आगे जाके जो मार्केट है या फिर जो फ्यूचर टेक्नोलॉजी है दुनिया में वो क्या हो सकता है। एनालिसिस तो मैं ज़रूर करूंगा, मगर उससे पहले मैं आपसे पूछूंगा आपको क्या लगता है कि Google का फ्यूचर क्या है? क्या Google OpenAI के सामने टिक पाएगा, OpenAI का जो Search इंजन है, या फिर आपको लगता है कि नहीं भाई Google टिक नहीं पाएगा? कमेंट कीजिए। अब आ जाते हैं एनालिसिस पे। तो एनालिसिस करने से पहले हम लोग जानते हैं कि एग्जैक्टली Search इंजन काम कैसे करते हैं। Search इंजन को अगर आप देखें प्रेजेंटली आज की डेट में दुनिया में जितना भी Search इंजन है, हर कोई Search इंजन लगभग एक ही सिस्टम पे काम करता है। और ये जो सिस्टम है ये कुछ स्टेप में डिवाइड है। पहला जो है वो है आपका क्रॉलिंग, उसके बाद इंडेक्सिंग, उसके बाद रैंकिंग, उसके बाद सर्विंग रिजल्ट, उसके बाद यूजर इंटरेक्शन और फीडबैक। तो ये जो प्रोसेस है इसी प्रोसेस को फॉलो करके प्रेजेंटली जो Search इंजन है वो अपने तरफ से काम करता है। ऑन द अदर साइड अगर हम लोग ai को देख ले, ai का जो काम करने का तरीका है वो थोड़ा सा इससे कॉम्प्लेक्स है। इसमें जो होता है फर्स्ट आता है ट्रेनिंग फेज, उसके बाद आता है आर्किटेक्चर जो ट्रांसफॉर्मर मॉडल है, उसके बाद आता है कॉन्टेक्चुअल अंडरस्टैंडिंग, उसके बाद आता है आपका जनरेटिंग रिस्पॉन्स, फिर फाइन ट्यूनिंग, यूजर इंटरेक्शन और लास्ट में आता है एथिक्स एंड सेफ्टी कंसिडरेशन। तो अगर देखा जाए इसमें जो मेजर पार्ट है वो है आपका मशीन लर्निंग। मतलब एक मशीन को लर्न किया जाता है, मतलब एक मशीन को सिखाया जाता है, उसके पास बहुत डेटा पुट किया जाता है, उसके बाद वो लर्न करता है उससे। तो ये सब सुनने के बाद आप पूछ ही सकते हो कि भैया दोनों में मेजर डिफरेंस क्या है। मेजर डिफरेंस जो है भाई, Search इंजन में क्या होता है, Search इंजन में जो कीवर्ड होता है उनको बेस करके जो क्रॉलर है वो अपने तरफ से वो कीवर्ड Search करते हैं, वो डिफरेंट वेबसाइट में जाते हैं, वहां से वो कीवर्ड Search करते हैं और, और उसके बाद अकॉर्डिंग टू द रिस्पॉन्स वो अपने तरफ से जो रिजल्ट है वो कलेक्ट करते हैं और वही डेटा हम लोग के सामने लिस्टिंग कर देता है। ऑन द अदर साइड अगर ai को देखें तो ai में क्या होता है, जो मेजर पार्ट है वो है मशीन लर्निंग। एक मशीन को सिखाया जाता है आगे जाके वो कैसे रिस्पॉन्स करेगा और वो मशीन जो है वो हमेशा सीखता जाता है, मतलब जितना ज़्यादा आप डेटा उसको प्रोवाइड करेंगे उस हिसाब से वो रिस्पॉन्स करेगा, जिसके वजह से जो एग्जैक्टली हम लोग को चाहिए, सोचिए कि आप कोई एक पर्टिकुलर जगह में है, उस जगह में आपको जो रिजल्ट मिलना चाहिए वो आपका सिर्फ कीवर्ड के भरोसे आपको वो, वो एक परफेक्ट रिजल्ट नहीं मिल सकता है। ऑन द अदर साइड अगर आपका मशीन लर्निंग मगर उस जगह में अगर सेम कीवर्ड्स या फिर सेम क्वेश्चन किसी ने किया है, at that point of time जो प्रीवियस आंसर्स है, मतलब जो लोग वो क्वेश्चंस किया है according to that, on the other side आपका पास्ट जो है, पास्ट में आप किस तरह का क्वेश्चन आप ai को करते हैं, ये सबको बेस करके मशीन ने अपने तरफ से जो रिजल्ट है वो पब्लिश करता है, जिससे एग्जैक्टली क्या होता है, एग्जैक्टली आपको जो रिजल्ट मिलता है या फिर जो डेटा आपके सामने आता है उसमें आपको लगता है कि आगे जो है वो मशीन परफॉर्म नहीं कर रहा है, वो कोई इंसान आपको रिजल्ट प्रोवाइड कर रहा है, जिससे आपको लगता है कि आगे जो रिजल्ट आपको ai से मिल रहा है वो कोई मशीन पर्टिकुलरली प्रोवाइड नहीं कर रहा है। अगर आपको इंसान से पूछे at that point of time जैसा रिस्पॉन्स आना चाहिए अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन, वही रिजल्ट आपके सामने आ रहा है। तो नो डाउट अगर हम लोग दोनों रिजल्ट में कंपेयर करें, हम लोगों को ये तो बहुत जल्दी से ही पता चल जाएगा कि भाई जो रिस्पॉन्स ai देता है उस लेवल पे रिस्पॉन्स जो है वो Search इंजन प्रोवाइड नहीं कर सकता है। मगर इतना दिन से हम लोग Search इंजन यूज ही कर रहे थे, इसके वजह से हम लोग का जो ब्रेन है ये एग्जैक्टली Search इंजन का रिजल्ट सुन सुन के आदत पड़ गया है, जिसके वजह से आज के डेट में ये अगर देखें हम लोग ज़्यादातर सर्च इंजन यूज़ करते हैं। On the other side AI में अगर आप जितना ज़्यादा डेटा प्रोवाइड करोगे, जितना एग्जैक्ट डेटा आप प्रोवाइड करोगे, ai उसको लर्न करेगा और उस हिसाब से आपको और बेटर रिजल्ट प्रोवाइड करेगा। तो यही है दोनों में मेजर डिफरेंस। ये सब सुनने के बाद आपके मन में क्वेश्चन आ ही सकता है कि भैया इसका मतलब है अगर OpenAI का जो सर्च इंजन है वो ओपन मतलब मार्केट में आ जाता है फ्री में, at that point of time ज़्यादातर लोग उसमें शिफ्ट हो जाएंगे या फिर Google का जो बिजनेस है वो ठप हो जाएगा। लेट मी टेल यू कि Google इतना छोटा कंपनी नहीं है। अगर आज के डेट में हम लोग देखें दुनिया में one of the biggest giant है Google, तो दुनिया में Google का बिजनेस इतना जल्दी ठप होने वाला नहीं है। ऑन द अदर साइड अगर कोई नया कार का कंपनी इंडिया में लॉन्च करता है, इसका मतलब ये नहीं है वो जो कार का कंपनी है वो सारा मतलब हर कोई वही कार खरीदेगा, पुराना जो कार है वो नहीं खरीदेगा। आज के डेट में इंडिया में बहुत सारा कार कंपनीज जो है अपना बिजनेस कर रहे हैं। जैसे कि अगर, अगर आप कोरियन कंपनी ले ले तो Hyundai है, Hyundai का भी अच्छा सेल है, मगर इसका मतलब ये नहीं है कि मारुति का बिजनेस ठप हो गया। तो नो डाउट ये अगर हम लोग सोचते हैं कि भाई आगे जाके Google ठप हो जाएगा, ये एक गलत सोच है। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए डिफरेंट कंपनीज आज के डेट में सिर्फ Google नहीं, Google तो अपने तरफ से डिफरेंट टाइप ऑफ ai जो है वो बहुत पहले से ही डेवलप करने का काम शुरू कर दिया था, जो अभी हम लोग को देखने को मिलता है। जैसे कि अगर आप Google में कुछ भी Search कर रहे हैं तो आपको जब भी Search का रिजल्ट आएगा उसमें आप देखेंगे कि जेमिनाई की तरफ से एक रिजल्ट आ रहा है। इसके अलावा भी अगर आप देखें Google असिस्टेंट, Google वन, तो ऐसा बहुत सारा ai जो है अपने तरफ से काम कर रहा है। On the other side Google भी अपने तरफ से ai टेक्नोलॉजी पे और भी फास्ट जैसे ग्रो कर सके इसमें भी काम करे। तो नो डाउट हम लोग ये नहीं कह सकते कि भाई OpenAI का सर्च इंजन अगर मार्केट में अवेलेबल हो जाएगा फ्री में, at that point of time Google बंद हो जाएगा। इसमें एग्जैक्टली क्या है, एग्जैक्टली जो परसेंटेज है, मतलब प्रेजेंटली अगर हम लोग देखें Google का एक तरह से मोनोपोली चल रहा है, क्योंकि 92% मार्केट जो है वो Google अपने पास रख के बैठा है। ऑन द अदर साइड अपने तरफ से बिंग जो है या फिर याहू जो है, एक टाइम में याहू का नाम तो फिर भी सुनने को मिलता था, अभी तो सुनने को भी नहीं मिल रहा है। ये लोग अपने तरफ से कोशिश कर रहे हैं मगर ये लोग अपने तरफ से कुछ ज़्यादा कर नहीं बैठे। हो सकता है कि OpenAI का जो सर्च इंजन है वो अगर मार्केट में फ्री में अवेलेबल हो जाता है तो एक सर्टेन अमाउंट ऑफ कस्टमर जो है उसमें शिफ्ट होगा। ऑन द अदर साइड सारे कस्टमर जो उसमें शिफ्ट होगा ये बोलना गलत है, क्योंकि सर्च इंजन जो है ये एग्जैक्टली अगर देखे डिफरेंट टाइम में डिफरेंट लेवल पे अपने तरफ से परफॉर्म करता है। तो जिसको जो आंसर अच्छा लगता है, हो सकता है कि किसी को लगता है कि भाई ये OpenAI जो है ये कुछ ज़्यादा ही पर्सनल हो रहा है, ये सारा जो डेटा है इसमें एनालिसिस कर रहा है, मेरा डेटा को एनालिसिस करने का क्या ज़रूरत है। एक और जो मेजर कंसर्न है कि हम लोग देखें कि ai में आपको डेटा प्रोवाइड करना पड़ता है, मतलब ai को ट्रेन किया जाता है। एग्जैक्टली आप डेटा प्रोवाइड नहीं करें या फिर अरे ai को पहले से ट्रेन किया जाता है और उस ट्रेनिंग के हिसाब से ai जाके आपके परफॉर्म करता है। On the other side search engine जो है वो सिर्फ क्रॉलर्स जो है वो जाके कीवर्ड Search करते हैं, उस हिसाब से वो परफॉर्म करता है। तो नो डाउट आगे जाके एक प्राइवेसी का जो इशू है ये कंसर्न बन सकता है, आगे गवर्नमेंट भी इसमें स्टेप ले सकता है, डिपेंड करता है गवर्नमेंट कैसे परफॉर्म करेगा। यूएस गवर्नमेंट है, अगर आप इंडिया में देखें तो इंडियन गवर्नमेंट है, यूएस गवर्नमेंट तो ये सब लेके और भी ज़्यादा स्ट्रिक्ट है रिगार्डिंग द लॉ सूट है और बहुत कुछ।
ऐसे स्टेप हम लोग देख सकते हैं। मगर प्रेजेंटली ये कहना कि Google इतना जल्दी अफेक्टेड हो जाएगा या फिर Google का बिजनेस इतना जल्दी हैम्पर हो जाएगा for OpenAI search engine, ये गलत होगा। No doubt Google is one of the biggest search engine provider all over the world, वो भी इतना सालों से। तो Google का हो सकता है कि बिजनेस में एक सर्टेन अमाउंट ऑफ जो बिजनेस है वो OpenAI के पास जाए, मगर पूरा जो Search engine बिजनेस है इसमें मार्केट लीडर OpenAI इतना जल्दी बन नहीं पाएगा। एक चीज़ हम लोग को समझना चाहिए कि इतने जितना भी Search engine का रेस चल रहा है या फिर ai का रेस चल रहा है, इसका एक ही मोटो है कि भाई अर्निंग रेवेन्यू। अगर कोई अर्न करता है revenue at that point of time वो जो कंपनी है वो अपने तरफ से प्रॉस्पर करेगा, अगर वो अर्न नहीं करता है at that point of time वो कंपनी सर्वाइव नहीं कर पाएगा लॉन्ग टर्म में। तो ये जो अर्निंग रेवेन्यू है इस दौर में अगर हम लोग देखें बहुत सारे और भी कंपनीज है, फॉर एग्जांपल मेटा। मेटा ने अपने तरफ से अपना जो ai है उसको भी प्लान कर लिया है और आगे जाके हम लोग को देख सकते हैं कि ये जो Search engine है या फिर Search engine का जो ऑप्शन है ये मेटा भी अपने तरफ से अपना जो फेसबुक है या फिर आप इंस्टाग्राम को ले लीजिए इसमें भी डाल देगा, क्योंकि हर कोई चाहता है कि अगर कोई कस्टमर या फिर अगर कोई क्लाइंट या फिर अगर कोई यूजर्स उन लोग के वेबसाइट में जा रहा है at that point of time वो वहीं स्टिक रहे, उसको जो भी चाहिए, उसको Search करना है, उसको बिजनेस करना है, उसको अपना कुछ सामान बेचना है, उसको कुछ खरीदना है, सब कुछ वो लोग उनके ही वेबसाइट से करे, जिसके वजह से मेटा भी अपने तरफ से आगे जाके जो ये Search engine है ये अपना जो वेबसाइट से या फिर अपना जो ऐप्स है उसमें भी ऐड करने वाले हैं। तो नो डाउट ये एक ऐसा टाइम है जिसमें सबसे ज़्यादा जो बेनिफिट होगा वो है आपका यूजर्स का, और ऑन द अदर साइड हम लोग को आगे जाके हम लोग उम्मीद कर सकते हैं कि फ्री में बहुत कुछ देखने को मिलेगा। Google में ऑलरेडी Search engine के साथ ai कनेक्टेड हो गया, जिसके वजह से Google का जो ai से हम लोग जो सोच रहे थे कि भाई Google ai से कम्प्लीटली कनेक्टेड नहीं है, वो बना है मगर वो अलग से काम करता है, ऐसा कुछ नहीं है। और आगे जाके हम लोग को इसमें और भी इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगा। एक और मेजर पार्ट है वो है टेक्नोलॉजी। हम लोग को पता है कि भाई टेक्नोलॉजी जो है वो टाइम से भी आगे चलता है। आप कुछ अभी सोच रहे हैं, ऑन the other side technology जो है वो नेक्स्ट स्टेप आगे चल जाता है। तो ये जो सोच है ये हर कोई कंपनी जो मतलब जो टेक कंपनीज है उन लोगों को दिमाग में ये रखना चाहिए कि भाई आप लोग अगर टाइम से आगे सोच रहे हो तभी जाकर आप लोग तरक्की करोगे, वरना डिफरेंट जो टेक जाइंट है एक टाइम का हम लोग देखेंगे डिफरेंट टेक जाइंट एक टाइम का वो लोग अभी उस लेवल पे बिजनेस नहीं कर पा रहे। तो मेजर रीज़न है कि भाई टाइम से आ-, आगे सोचना। अगर आप सोचेंगे तो ऑब्वियसली आप प्रॉस्पर करेंगे, अगर आप नहीं सोचेंगे at that point of time आप लोग भी हो सके, हो सकता है कि आप लोग धीरे धीरे डिसअपियर हो जाए। तो जो भी होगा वो हम लोग के सामने ही होगा, हम लोग इसमें वो देख पाएंगे। ऑन द अदर साइड अगर आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगा तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा मेरे YouTube channel that is Atanu Paul A T A N U space P O L में जाके आप different type of interesting video देख सकते हैं। जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है आपके लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि इससे क्या होता है उनका जो सोच है एग्जैक्टली उनको क्या आपको क्या देखना अच्छा लगता है उन तक पहुंचता है। ऑन द अदर साइड हम लोग जैसे क्रिएटर है, हम लोग का जो रोजी रोटी है वो भी चलता रहता है। और ऐसे ही बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर मैं फिर से हाजिर हो जाऊंगा। जब भी चैनल को मैं जा रहे हैं, जब भी इस चैनल को सब्सक्राइब करें, जो बेल आइकन है उसमें क्लिक कर दीजिएगा, क्योंकि वीडियोस जो है वो डिफरेंट टाइम में आता है। जब भी आएगा आपके पास थोड़ा नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। और ये वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद।